विक्रम सिलाइक स्प्रेस में 5 नमंबर से बड़ा परवरतन हुआ है या कौन सी नई सूबधा होगी या आपको अपडेट करेंगे इस वीडियो में तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं भागलपूर से आनन्द बिहार दिल्ली तक चलने वाली विक्रम सिलाइक स्प्रेस ट्रेन बहत खास है और इसको लेकर के इसमें नई अपडेट किया गया है भागलपूर से आनद बिहार जाने वाली विकरम सिला एक्सप्रेस के तीनों रैक में दिव्यांग कोच को जोड़ दिया गया है अब परते एक रैक में सीटों की संख्या बढ़ जाने से दिव्यांग के साथ साथ आम यात्रों को भी सूरियत होगी हाला कि ये सारी सीटें रिजर्वेशन वाली होगी और विकरम सिला 2016 के जून महिने से लेच्वी रैक से चल रही है उसके पहले के पूराने तरह से ICF कोच वाली रैक इसमें सामिल थी जिसमें महिला दिव्यांग कोच मिला कर चार जनरल कोच की सुगधाएं राती थी LHB कोच वाली रैक शुरू होने के बाद दिव्यांग वाली इस कोच को हटा दिया गया है और जेनरल की चार की जग अब दो कोच लगी थी इसी बीच रेलवे ने दिव्यांग कोच लगाने का निने लिया है और नई कोच लगने से विक्रम सिला में लगभग 35 सीटें बढ़ गई है तो यह नई सुधाएं आपको इस ट्रेन में देखने को मिलेगी आगे से जब भी सफर करें तो इस बातों को ध्यान में जिरू रखें तो यह था आज का अपडेट नई अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले